Hello guys and welcome back to my channel तो आज हम बात करने वाले हैं Moto Max Cream Polish के बारे में तो basically हमने इसको online order किया था इसकी बात करेंगे तो 370 रुपीज में इसमें 230 ग्राम है और यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह की पैकेजिंग देखने को मिलती है तो अब जो हम इसको अपने कार पे अपलाई करने वाले हैं तो आप देख सकते हो पीछे के साइड में महिंदरा थार ब्लाक किलर की है तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इस गाड़ी को clean करना पड़ेगा और simply हमें इसके उपर का पार्ट इस तरह से निकालना होता है और यहाँ पे देखिए एक sponge हमें देखने को मिलता है आप यह देख रहे हो बहुत ही बढ़ी आगालिटी का sponge है तो simply हमें इसको यहाँ से open करना होता है इसे अगर से आप इसको एक coin के मदद से अगर इसको थोड़ा सा उपर उठाओगे तो यहाँ से निकल जाएगा मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ तो गाड़ी को आप यहाँ पे देख सकते हो इस पे बहुत जादा dust बैट चुका है तो सबसे पहले हम जो है इसको एक गिले कपड़े से clean करेंगे माइक्रो फाइबर से clean करेंगे जब भी आप अपनी कार को clean करते हैं तो माइक्रो फाइबर की मदद से ही उसको clean करें नहीं तो उस पे जो है हमें crashes देखने को मिल जाते हैं तो गाइस गाड़ी तो हमने clean कर लिया है अभी इसको apply करने का टाइम आ चुका है तो हमें जब भी apply करना होता है वो metal part पे पेंटेट पार्ट होता है उसको ही apply करना होता है फाइबर वाले पार्ट पे इसको apply ना करें को बॉक्स तो हमने open कर लिया यहां पर आप देख सकते हो हम जो है न्या बॉक्स मंग आइथे असको तो सबसे पहले हमें इसको इस से लेना है यहां से और लेने के बाद में जब भी हम इसको लगाएंगे इसको जो है हमें पूरी बॉडी पे लगाना है उसको गुमाना है तो ऐसे सारी गाड़ी के उपर यह जो है आपके गाड़ी के उपर 7-8 बार जो है लगेगा और हमें जो है मन्त में सिर्फ एक ही बार जो है यूज कर सकते हैं और 7-8 बार रहने के नियर अबॉट 7-8 मेना यह चलेगा बहुत ही बढ़िया है और मैं आपको आगे रिजर्ट्स भी इसके बताना चाहूंगा व यहाँ पे छोड़ेंगे इसको थोड़ा सा ड्राय होने के लिए एक लेयर बन जाएगी फिर इसको जो है हम एक सुके कपड़े से जो है माइक्रो फाइबर से उसको पूरा पोच के क्लीन कर लेंगे तो गाइस जब भी आप इसको अपलाई करते हैं तो एक अच्छे खासे खुली हवा में जो है इसको अपलाई करिए और बंद पैक रूम में अपलाई ना करें इस पर इंस्ट्रक्शन दिया है और साथी साथ में धूप जहां पर रहती है धूप में अपलाई नहीं करना है और दूसरी चीज अगर से गाड़ी का बोनेट अगर जादा गरम है तो अब हमारा यहां पर इसको हम लेते हैं और इस से जो है इसको अच्छे से क्लीन करेंगे सर्कुलर मोशन में ही इसको जो हमें घुमाना है फिर से कि आप यहां पर पीछे देख सकते हो मेरे हमने जो है यहां पर कुरा क्लीन कर लिया है और अभी जो इसकी शाइनिंग बहुत देखने को मिल रही है और साथी साथ में बहुत ही सर्फिस जो है सॉफ्ट हो चुगा है मैं आपको बैक कैमेरा से दिखाता हूं एक बार एकदम आप देख सकते हो मेरेर फिनिशिंग जो है यहां पर देखने को मिल रही है और डार्क कलर में बहुत ही बढ़िया यह दिखाए जेता है दोस्तों एक चीज़ हमेशा दयान रखिए यह भी एक केमिकल है जब भी आप पेंट पे यहां पे अप्लाइ करते हैं तो इस आप में उंगली मत करिए क्योंकि फिर वहां से आपको जो है प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि अफ्टर आल केमिकल है और आप यहां पे देख सकते हो सिर्फ हमने यहां पे ही अप्लाइ किया था ठीक है अभी यहां पे हम अप्लाइ करेंगे साइड वाले पार्ट पर आज की अधिए वडियोन में सर्भी इतना ही था विडियो अचले हर ग़रे लाइक करें अधिजाए अगर इसमया सरी वीडियो वाच करिए तो मिलते हैं नेक्स रऑं में